उत्तर प्रदेश में मोहर्रम को लेकर अलग अलग जगें ताजिया बना कर बेचा जाता है और उसको खरीद कर मोहर्रम के दौरान प्रयोग में लाया जाता है जिहां लेकिन कई जगे से धर्मगुरू मौलाना सैप अबास को शिकायते मिली है कि प्रशासन को उनकी ताजिया त्यार करने नहीं दिया जा रहा है और ना ही उनको खरीदारी करने दिया जा रहा है जिहां लगनों में मुस्लिम धर्मगुरू प्रशासन द्वारा उत्ता प्रदेश में ताजिया को हटाने पर आपत्ती जताई है और कहा है कि मुहर्रम में लोग ताजिया खरीते हैं और उन्हें बेचते हैं इससे एक प्रकार का रोजगार चलता है जो सरकार द्वारा पूर हम आप से भी मुकातब हैं लेकिन असल में ये मीडिया के लिए खिलिब है और हकूमत से अपील क्योंकि मुक्तलिफ मकामाँ से हमारे पास टेलिफून ही आ रहे हैं कई जिरों से फून आ हैं कि ताजिया बनाने नहीं दिया जा रहा है जो ताजिया बनाने वारे कारीगर हैं और जो ताजिया हदिया करने वाले लोग हैं उनको परिशान किया जा रहा है उनका उत्पीड़न हो रहा है हमने लास्ट येर भी देखा था खुद मेरे शहर में कि जहां ताजिये बनाई जाते हैं और बेचे जाते हैं लोगों को परिशान किया गिया है पहले ताजिये को समझा जाए देखी ताजिया जो है उसमें और कोविट-19 से रिलेशन में कोई प्रॉबलम नहीं है जैसे दुनिया की सारी चीजें लोग खरीद रहे हैं और लोग बेज रहे हैं वैसे ही ताजिया भी लोग रखेंगे और हदिया करेंगे क्योंकि ताजिया को ये उनका कॉंसेट के ताजिया पचास फुट का होता है ये गलत है ताजिया एक फुट का भी होता है दो फुट का भी होता है पाच फुट का भी होता है साथ फुट का भी होता है और पचास फुट का भी होता है लहादा जब ताजिया के जलूस पे गौर्मिंट ने पर्मिशन दिये तो उस ताजिये को बनाने से क्यों रोका जा रहा है उस ताजिये को हदिया करने से क्यों रोका जा रहा है लहादा मेरी सरकार से अपील है हमारी योगी गौर्मिंट से अपील यही है निवेदन है कि रोजगार न छीने इन गरीमों का यूह गरीब जनता उसका रोजगार चला गया है भूके मर रहे हैं लोग लहादा जिनलों का रोजगार ताजिये से जुड़ा हुआ है जो इसमें कुछ पैसे कमा लेते हैं उनके रोजगार के ओपर रहम किया जाए और मुक्सचिप की तरफ से ये सभी जिलों के कप्तानों को प्रदेश दिये जाएं के ताजिया बनाने और ताजिये को हधिया करने बेशने में कोई रोक न किया जाए उनका उत्प्ज़ण न किया जाए और इसी के साथ मैं अपने उन अलमा से अपनी उन तन्जीबों से उन रुसूगदार लोगों से भी गुजारिश करूंगा कि वो लोग भी हकूमत से इस मौजू पर भी बात करके और इस काम को जल से जल हल करवाएं ताकि जो घरीब ताजिये बना रहे हैं और जिनों ने ताजिये बनाए हैं उनको इस तरहे के से काम मुकम्मल हुसके